क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स, जय हिंद। स्टूडेंट्स, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम CIVICS का अध्ययन कर रहे हैं और अभी हम चैप्टर नंबर पाँच पे हैं, जिसका नाम है लोकतांत्रिक अधिकार। अंग्रेजी में हम इसे कहेंगे डेमोक्रेटिक राइट्स। और स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि डेमोक्रेटिक राइट्स यानी लोकतांत्रिक अधिकार पर इससे पहले मैं चार वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर चुका हूं और ये पांचवा वीडियो आपके सामने है। और इसमें जिस टॉपिक की चर्चा की गई है वह टॉपिक है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि National Human Rights Commission. तो चलिए हम लोग ये जानने का प्रयास करें कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग क्या है, National Human Rights Commission क्या है, इसकी उपयोगिता क्या है और इसका उपयोग जो है किस संदर्भ में होता है। तो ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग इसको जानने का प्रयास करते हैं। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग, जिसको हम लोग शॉर्ट में कहेंगे एनएचआरसी। ठीक है, एनएचआरसी। तो एनएचआरसी का फुल फॉर्म हुआ National Human Rights Commission. N for national, H for human, R for rights और सी फॉर कमीशन। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का जो उन्नीस सौ तिरानवे में बनाया गया एक स्वतंत्र आयोग है। ठीक है, इसकी जो स्थापना हुई सन उन्नीस सौ तिरानवे में हुई और एक स्वतंत्र आयोग है। ठीक है, National Human Rights Commission is an independent commission set up by law in 1993। ठीक है, ये एक स्वतंत्र वैधानिक संस्था है जिसकी स्थापना मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के तहत 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को की गई थी। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे स्टूडेंट आप देखेंगे कि एक कानून का नाम आ रहा है जिसका नाम है मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम 1993। इसको हम लोग अंग्रेजी में कहेंगे Protection of Human Rights Act P H R A 1993। तो एक कानून है जिसको हम लोग protects, protection of human rights act कहते हैं। तो इसी एक्ट के तहत ये आयोग बना जिसे हम लोग कहते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आगे स्टूडेंट्स हम लोग निचली कक्षाओं में कहते हैं कि मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएं क्या हैं।
तो हम लोग कहते हैं कि भोजन, वस्त्र और आवास। मनुष्य भोजन के बिना जीवित नहीं रह सकता, वस्त्र के बिना रह नहीं सकता और आवास के बिना रहना बहुत मुश्किल है। तो मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएं हैं भोजन, वस्त्र और आवास। लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पे थोड़ा संदर्भ बदल रहा है। आप यहाँ देखिए ध्यान से, यहाँ पे दर्ज है कि किसी भी इंसान की ज़िंदगी में भोजन, वस्त्र और आवास भले ही ज़रूरी हो, भले ही ज़रूरी हो, लेकिन इससे भी कहीं अधिक ज़रूरी है आज़ादी, बराबरी और सम्मान। It means कि liberty, equality and dignity of individual. बात को समझिएगा, आज़ादी क्यों ज़रूरी है, बराबरी क्यों ज़रूरी है और सम्मान क्यों ज़रूरी है। यदि आज़ादी ना हो, बराबरी ना हो और सम्मान का भाव ना हो तो क्या मानव का जीवन मानव का जीवन जैसा होगा? इसको समझना जरूरी है। तो देखिए, भारतीय संविधान उपर्युक्त तीनों की गारंटी देता है। उपर्युक्त तीनों माने आज़ादी की भी, बराबरी की भी और सम्मान की भी। और इसे तोड़ने वाले को अदालत सजा देती है। ठीक है, जो इसको तोड़ते हैं, है ना, उसको सरकार सजा देती है, अदालतें सजा देती है। भारत में 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे से मानव अधिकार संरक्षण कानून लागू है। यानी कि मानवाधिकारों का जहां कहीं भी हनन होगा तो उसके लिए मानव अधिकार संरक्षण कानून है हमारे देश में। ठीक है, यदि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की आज़ादी में खलल डालता है, ठीक है, यदि कोई व्यक्ति बराबरी का व्यवहार नहीं करता है, सार्वजनिक जगहों पर जो है गैर बराबरी का प्रदर्शन करता है, ठीक है, और यदि कोई व्यक्ति किसी के सम्मान को ठेस पहुंचाता है, ठीक है, किसी व्यक्ति की जो डिग्निटी है, किसी इंडिविजुअल की जो डिग्निटी है, उसको यदि ठेस पहुंचाता है, है ना, उसको हानि पहुंचाता है, तो इसके लिए हमारे देश में कानून है। ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए आगे स्टूडेंट्स स्क्रीन पे फोकस कीजिए। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के लिए अधिकारों की परिभाषा में संयुक्त राष्ट्र द्वारा कराई गई संधियां और अंतर्राष्ट्रीय घोषणाएं भी शामिल हैं, जिन पर भारत ने हस्ताक्षर किए हैं। देखिए, इसको समझना होगा। UN sponsored international treaties that India has sign. Students, इस बात को समझना होगा कि भारत सरकार ने भारत सरकार ने बहुत सारे अंत अंतर्राष्ट्रीय जो संधियां हैं, इंटरनेशनल ट्रीटीज हैं, है ना, जो कि जिसका जिसको यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशंस ने, संयुक्त राष्ट्र संघ ने जिसको स्पॉन्सर्ड किया है और उस पर भारत सरकार ने हस्ताक्षर किया हुआ है। ठीक है, तो जब भारत सरकार ने हस्ताक्षर कर कर दिया है किसी यूएन स्पॉन्सर्ड इंटरनेशनल ट्रीटी पे, अंतर्राष्ट्रीय किसी संधि पे, तो भारत की ये बाध्यता है कि भारत सरकार जो है उन अंतर्राष्ट्रीय घोषणाओं घोषणाओं पे अमल करे। ठीक है, तो इस संदर्भ में आगे देखिए, यह आयोग खुद किसी को सजा नहीं दे सकता। The N H R C cannot by itself punish the guilty. यदि कोई व्यक्ति दोषी होता है तो दोषी व्यक्ति को यह आयोग जो है खुद सजा नहीं दे सकता, क्योंकि ये न्यायालय तो है नहीं। ठीक है, हमारे देश में सजा देने का अधिकार तो सिर्फ न्यायालय को है। आपको लगता होगा कि सजा देने का अधिकार पुलिस को है, जी नहीं, पुलिस को नहीं है। पुलिस दोषी को पकड़ करके न्यायालय के हवाले कर देता है और न्यायालय उसे सजा देती है। ठीक है, तो आगे देखिएगा स्टूडेंट्स, न्यायपालिका की तरह आयोग भी सरकार से स्वतंत्र होते हैं। जैसे हमारे देश में न्यायपालिका यानी जुडिशियरी स्वतंत्र है, उसी तरह से जो हमारा जो एनएचआरसी है वह भी स्वतंत्र है। Like judiciary the commission is independent of the government. यह सरकार से स्वतंत्र है। आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं और इसमें आम तौर पर सेवानिवृत्त जज, अधिकारी या प्रमुख नागरिकों को ही नियुक्त किया जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं तो उसकी जो नियुक्ति होती है तो उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। और राष्ट्रपति जब नियुक्ति करते हैं तो किन बातों को ध्यान में रखते हैं कि वो या तो सेवानिवृत्त जज होना चाहिए, अधिकारी होना चाहिए या प्रमुख नागरिक होना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे देखिए, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को अदालती मामलों में फैसले देने का दायित्व या बोझ नहीं होता। तो अभी अभी जैसे मैंने आपको बताया कि फैसला करना या न्याय देना, न्याय देने का जो कार्य है वो अदालतें करती हैं, वो न्यायाधीश करते हैं, न्यायालय करते हैं। वह काम राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नहीं करता है। It does not have the burden of deciding court cases. ठीक है, यही कारण है कि यह आयोग पीड़ितों को उनके मानवाधिकार दिलाने में मदद करने पर ही सारा ध्यान दे सकती है। तो जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, तो यदि कोई व्यक्ति पीड़ित है, यदि यदि किसी व्यक्ति को पीड़ा है किसी बात को लेकर के, है ना, किसी दूसरे से, है ना, तो ऐसी परिस्थिति में वह पीड़ित व्यक्ति यदि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को अपनी अर्जी देता है तो उस स्थिति में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग उस पर पूरा पूरा ध्यान दे सकती है। ठीक है, so it can focus on helping the victim secure their human rights. ठीक है स्टूडेंट्स, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग खुद सजा नहीं दे सकता, यह काम न्यायालय की है, इस पर चर्चा हम लोग कर चुके हैं। आयोग का काम मानवाधिकार के उल्लंघन के किसी मामले में स्वतंत्र और विश्वसनीय जांच करना है। अब देखिए, अभी अभी जैसे मैंने बताया कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का काम क्या है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का काम है किसी भी मानवाधिकार के उल्लंघन का जो मामला है उस मामले में जो मानवाधिकार आयोग है वो स्वतंत्र जांच करती है, विश्वसनीय जांच करती है और निष्पक्ष जांच करती है। ठीक है, इसी को हम लोग कहते हैं क्रेडिबल इंक्वायरी। यह उन मामलों की भी सजा जांच करता है जहां ऐसे उल्लंघन में या इन्हें रोकने में सरकारी अधिकारियों पर उपेक्षा करने का आरोप हो। यदि मान लीजिए कहीं पे मानवाधिकार का हनन हुआ और उन मानव उस मानवाधिकार हनन के संदर्भ में किसी सरकारी अधिकारी, गवर्नमेंट ऑफिसर का मान लीजिए उसमें हाथ हो, तो उस परिस्थिति में भी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ऐसे सरकारी अधिकारी पर उपेक्षा बरतने का आरोप लगाकर उसकी जांच कर सकती है। ठीक है स्टूडेंट्स, आगे देखिए, एनएचआरसी मानवाधिकारों को प्रश्रय देने, टू प्रमोट ह्यूमन राइट्स और उनके प्रति चेतना जगाने का काम भी करती है। आयोग अपनी जांच की रिपोर्ट और अपने सुझाव यानी कि जो रिकमेंडेशन होता है सरकार को देती है या पीड़ितों की ओर से अदालत में दखल देती है। ठीक है स्टूडेंट्स, जांच के क्रम में इसके पास व्यापक अधिकार हैं। किसके पास? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के पास। ठीक है, आगे देखिए, किसी भी अदालत यानी कि न्यायालय, जिसको हम लोग अंग्रेजी में कहते हैं कोर्ट, किसी भी अदालत की तरह यह चश्मदीद गवाहों, जिसको हम लोग विटनेस बोलते हैं, चश्मदीद गवाहों को सम्मन भेजकर, है ना, नोटिस भेजकर बुला सकता है, किसी सरकारी अधिकारी से पूछताछ कर सकता है, किसी सरकारी दस्तावेज की मांग कर सकता है, किसी जेल में जाकर जांच कर सकता है या घटनास्थल पर अपनी जांच टीम भेज सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, कई बातें एक साथ आ रही है, इसको समझने में आपको थोड़ी दिक्कत होगी, फिर भी इसको मैं थोड़ा सरलीकरण कर देता हूँ। स्टूडेंट्स, इसको ऐसे समझिए कि मान लीजिए कोई पीड़ित व्यक्ति है, ठीक है, और पीड़ित व्यक्ति ने इस अपनी अर्जी जो है वो दी हुई है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में जब दे दिया गया तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग से जुड़े जो लोग हैं, जो वहाँ के ऑफिशियल्स हैं, वो लोग क्या करेंगे, किसी घटना विशेष में जो चश्मदीद गवाह होते हैं तो उनको नोटिस भेज करके उनको बुलाएगी, बुलाएगी, उनसे पूछताछ होगा। मान लीजिए उसमें कोई सरकारी अधिकारी उसमें लिप्त है तो सरकारी अधिकारी से पूछताछ होगा। यदि उसमें सरकारी अधिकारी का कोई दोष नहीं भी है लेकिन सरकारी अधिकारी की कोई जिम्मेवारी है तो उनको बुलाया जाएगा। यदि मान लीजिए कोई सरकारी दस्तावेज का जरूरत हो, कोई ऐसा डॉक्यूमेंट हो, कोई ऐसा पेपर हो, उसकी मांग की जानी हो, तो उसकी मांग जो है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग करेगा और उस मतलब ऑफिस को वो दस्तावेज उपलब्ध कराना पड़ेगा। मान लीजिए कोई ऐसा व्यक्ति जो कि जेल में बंद कर दिया गया हो, जो दोषी ना भी हो, है ना, दोषी ना हो और उसने जो है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में अपनी अर्जी दे दी हो, तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग से जुड़े हुए लोग जेल में जाएंगे और जेल में जा कर के उसकी जांच कर सकते हैं कि मामला क्या है, या घटनास्थल पर भी जा सकते हैं, है ना, और या फिर अपनी जांच टीम भी भेज भेज सकते हैं। तो बहुत सारी बातें इसके अंतर्गत आती है। तो इसको हम लोग व्यवहार में भी समझने का प्रयास प्रयास करेंगे। आजकल अखबारों में बहुत सारे ऐसे मतलब हम लोग प्रसंग देखते हैं जिसमें कि मानवाधिकारों का हनन होता है, और कई बार मानवाधिकार आयोग के लोग जो हैं हमारे झारखंड राज्य में भी कई स्थानों पे आते हैं और आए हैं, है ना। कोई ऐसा मामला बनेगा तो आ भी सकते हैं, है ना। कई बार तो वह स्वतः संज्ञान लेते हुए वो लोग आ जाते हैं, कोई अर्जी नहीं देता, कोई उनको नहीं बुलावा देता, लेकिन तब भी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग से जुड़े लोग जो हैं, उससे जुड़े पदाधिकारी जो हैं, है ना, वो लोग आते हैं ये जांचने के लिए कि मानवाधिकारों का हनन हुआ तो क्यों हुआ। ठीक है। National Human Right Commission can visit any prison, माने एनी जेल, है ना, फॉर इंस्पेक्शन और send its own team for on the spot inquiry. ठीक है स्टूडेंट्स, भारत का कोई भी नागरिक मानवाधिकारों के उल्लंघन के मामले में इसके पास निम्नलिखित पते पर शिकायत भेज सकता है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, GPO complex, INA, New Delhi one one zero zero two three. National Human Rights Commission, GPO complex, INA, New Delhi one one zero zero two three. आयोग के पास अर्जी भेजने की ना तो कोई फीस है, ना फॉर्म और ना ही कोई तय तरीका। ठीक है स्टूडेंट्स, अभी यहाँ जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं वो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का पता है। मान लीजिए कि आपके अगल-बगल कहीं मानवाधिकारों का कोई हनन हुआ और मानवाधिकारों का जब हनन हुआ तो उस परिस्थिति में आपने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को एक चिट्ठी भेजी। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि चिट्ठी का कोई मजमून होना ज़रूरी नहीं है, उसका कोई फॉर्मेट होना ज़रूरी नहीं है। आप सादे कागज़ में लिखते हैं कि लकीर कागज़ में लिखते हैं कि काले कागज़ में लिखते हैं कि कैसे कागज़ में भी लिखते हैं, जो आपके पास उपलब्ध है आपने उसमें लिख दिया। उसको आपने लिफाफे में भेजा कि ईमेल करके भेजा कि कैसे भेजा, ये कोई मतलब इसके लिए कोई नियम नहीं है। जब कोई मजबूर व्यक्ति किसी संस्था को, किसी व्यक्ति को अपनी मजबूरी के संदर्भ में यदि कोई अर्जी देता है तो अर्जी देते समय वो किस कागज़ का उपयोग करेगा, किस फॉर्मेट में वो लिखेगा, वो इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, बस लिखना इम्पोर्टेंट है। इसलिए स्टूडेंट्स यहाँ लिखा हुआ है कि आयोग के पास, आयोग के पास माने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के पास अर्जी भेजने की, मतलब जिसको आवेदन जब भेजा जाता है तो उस आवेदन के लिए कोई फीस नहीं लगती, कोई उसका विशेष फॉर्म नहीं होता और उसका कोई तय तरीका भी नहीं होता। जैसे मान लीजिए कि स्कूल में आपको छुट्टी लेनी है, तो स्कूल में आपको छुट्टी लेनी है स्टूडेंट्स, तो आप लोग एक आवेदन पत्र लिखते हैं जिसको एप्लीकेशन कहते हैं। तो एप्लीकेशन का एक फॉर्मेट है ना, टू the head master करके आप लोग लिखते हैं ना, सेवा में प्रधानाध्यापक महोदय, ऐसे करके लिखते हैं, तो उसका एक फॉर्मेट है। स्कूल में कहा जाता है कि सादे कागज़ में ही लिखो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के पास लिखने के लिए। आप जैसे भी लिख दीजिए उसका, उस पर संज्ञान लिया ही जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, और एक चीज़ और बता दूं स्टूडेंट्स कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की तरह ही 26 राज्यों में राज्य मानव अधिकार आयोग यानी स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन है। बात समझिएगा स्टूडेंट्स, जैसे कि पूरे राष्ट्र राष्ट्र स्तर पर, पूरे देश के स्तर पर जैसे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है, उसी तरह से हमारे देश के 26 राज्यों में राज्य मानवाधिकार आयोग, स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन है। ठीक है, और मैं आपको ये भी बता दूं कि वर्तमान में जो राष्टीय मानवाधिकार आयोग के जो चेयरमैन हैं उनका नाम है जस्टिस एच एल दत्तू, है ना, जस्टिस हंदियाला लक्ष्मी नारायण स्वामी दत्तू। आप शॉर्ट में नाम याद रखिएगा, जस्टिस एच एल दत्तू। ठीक है स्टूडेंट्स, ये अभी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के चेयरमैन हैं। और स्टूडेंट्स अब आप इस चित्र को भी देख लीजिए। देखिए इसमें लिखा हुआ है हंदियाला लक्ष्मी नारायण स्वामी दत्तू, एच एल दत्तू, यही हैं अभी वर्तमान में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के चेयरपर्सन। तो ठीक है स्टूडेंट्स, आपको राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में मैंने बताने का प्रयास किया। आप कोशिश कीजिए अपने सिविक्स पाठ्य पुस्तक को ध्यान से पढ़ने का, और इसमें आपको राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ने को मिलेगा। लाइन बाय लाइन आप अपने टेक्स्ट बुक को पढ़ने का प्रयास कीजिए, और ये चीज़ें जो हैं आपको एक अच्छा नागरिक बनने के लिए भविष्य में जो है तैयार करेंगे। और निश्चय ही इन चीज़ों का अध्ययन करने के बाद आपके अंदर जो है देश, समाज, सोसाइटी और आप जहाँ रहते हैं अपने परिवार, इसके प्रति आप में एक जिम्मेवारी का एहसास भी होगा। तो आज के लिए स्टूडेंट्स इतना ही। इस चैप्टर पे और भी वीडियो मैं आपको आपके समक्ष लेकर आऊँगा, और वर्तमान में ये पांचवा वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स।